हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं Mulk Raj Anand के वर्क्स और पिछले lecture में हमने डिस्कस किया था उनका फर्स्ट नॉवल अनटचेबल। आज के lecture में हम डिस्कस करने जा रहे हैं उनके एक नहीं दो नॉवल। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Coolie को और उसके बाद हम लेंगे Two Leaves and a Bud. तो फ्रेंड्स, lecture बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि बड़े इंटरेस्टिंग वे में आपको नॉवल समअप यहाँ मिलेंगे और साथ ही साथ बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। देखिए, बात अगर हम Coolie की करें तो Coolie उनका सेकंड नॉवल था जो पब्लिश हुआ इन द ईयर 1936। और Coolie के माध्यम से Coolie का जो हीरो है वो है एक 14 साल का लड़का जिसका नाम है मुन्नू। और वो मुन्नू है, उस मुन्नू की जो स्टोरी है एक मिजरेबल स्टोरी, मिजरेबल प्लाइट जो मुन्नू की है वो यहाँ आनंद ने दिखाई है। और वो due to poverty and exploitation, poverty का और एक्सप्लॉयटेशन का वो पूरी कहानी में शिकार रहता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ जो सिंपैथीज़ हैं आनंद की अंडरडॉग्स के प्रति वो इस नॉवल में हमें दिखाई पड़ती है। और वो अपना जो समाज में जो एक्सप्लॉयटेशन होता है उसको वहाँ यहाँ बताने की कोशिश करते हैं। तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी बन पड़ी है। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले तो ये नॉवल पब्लिश हुआ था 1936 में और कहानी है 14 साल के लड़के की, named Munnu. Story of a lad of 14 year old named Munnu. बात क्लियर हो गई friends. And Anand shows his miserable plight due to poverty and exploitation. Story shows, क्या बताती है कहानी? एक मिजरेबल प्लाइट बताती है। और किसकी कहानी, किसकी miserable plight? Of Munnu due to poverty and exploitation. Exploitation, E X P L O I T A T I O N. अब बात कर लेते हैं कि देखिए यहाँ जो नॉवल बताता है वो एक क्लास डिस्टिंक्शन को बताता है, यानी जो समाज में जो भेद है, अलग-अलग क्लासेस बटी हुई हैं, अलग-अलग वर्ग बटे हैं, एक मध्यम वर्ग है, एक निम्न वर्ग है, कुछ वर्ग है, उस वर्ग को यहाँ नॉवल डिस्प्ले करता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो we can say the novel displays the class distinction.
distinction. बात क्लियर हो गई। अब जो मुन्नू है ये एक लड़का है, कहाँ से है? हिमाचल प्रदेश की जो कांगड़ा हिल्स है वहाँ से ये बच्चा है। Munnu is from Kangra hills of Himachal Pradesh. The Kangra hills of Himachal, चलिए हिमाचल लिख देता हूँ, एक लाइन हमारी बच जाएगी। Clear friends, Himachal Pradesh, you can understand. Friends, कहानी में एक और कैरेक्टर की एंट्री होती है और उनका नाम है दयाराम। और दयाराम कौन है? मुन्नू के अंकल हैं। एक्चुअल में जो दयाराम है वो एक जगह है शामनगर, शामनगर में वो काम करते हैं, एक पियन है और इंपीरियल बैंक में पियन है। तो वो डिसाइड कर लेते हैं कि भाई मुन्नू है, कमाने लायक हो गए, इसको ले चलते हैं, वहाँ कमाएंगे, सीखेगा बच्चा, कुछ कमाना सीखेगा। और मुन्नू को भी लगता है कि भाई नए वर्ल्ड में एक जाना है, नई जगह जाना है, तो बच्चा है उत्साहित रहता ही है। क्लियर फ्रेंड्स, तो कहानी आगे बढ़ती है। Munnu's uncle Dayaram takes him to Shamnagar, to Shamnagar, S H A M और Nagar, N A G A R. Clear friends, where he works as a peon in Imperial Bank. बात क्लियर। मुन्नू को उसके अंकल क्या करते हैं, एक बैंकर है, बैंक में सब अकाउंटेंट कहिए या क्लर्क कहिए, और उसका नाम है बाबू नाथू राम। तो वो क्या करते हैं उसके अंकल, उस बाबू नाथू राम के यहाँ मुन्नू को अपॉइंट कर देते हैं। कह देते हैं भाई घर का काम धाम कर लेगा, बच्चा है छोटा, इसको जॉब मिल जाएगी, काम चल जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स, तो मुन्नू वहाँ क्या होता है, मुन्नू एज ए हाउस होल्ड वो काम करता है किसके यहाँ फ्रेंड्स, सेठ बाबू नाथू राम के यहाँ, not Seth. Clear friends, Munnu works as a household in Babu Nathu Ram, a banker. और कौन से बैंक में है फ्रेंड्स? इंपीरियल बैंक में, जैसा कि ऊपर नाम भी आ गया, वो बैंकर है, कौन है? बाबू नाथूराम। तो बाबू नाथूराम के यहाँ मुन्नू जो है एज ए डोमेस्टिक वो का, वो जो डोमेस्टिक वर्क्स है उनको करता है। यहीं पर एक कंपेनियन उसे मुन्नू को मिल जाता है और वो है बाबू की बेटी जिसका नाम है शीला। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए कहानी आगे बढ़ाएंगे, पहले इसको हम एक बार समझ लेते हैं। देखिए कहानी है एक चौदह साल के लड़के की जिसका नाम है मुन्नू, जो अनाथ है, अपने चाचा और चाची के साथ रहता है। उसी की एक मिजरेबल प्लाइट यहाँ आनंद ने दिखाई है due to poverty and exploitation के, किस तरह से वो गरीबी और एक्सप्लॉयटेशन का, शोषण का शिकार वो बच्चा रहता है। एक क्लास डिस्टिंक्शन भी आनंद यहाँ इस नॉवल के माध्यम से दिखाते हैं। और मुन्नू है हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा हिल्स से वो है। और इसके बाद बात करते हैं, एक और कैरेक्टर है दयाराम। दयाराम अब चूंकि चाचा चाची हैं तो अब उन्हें लगता है बच्चा बड़ा हो रहा है, चाची कहीं ना कहीं बच्चे के प्रति वो मॉडरेट नहीं है, तो क्या करता है चाचा उसके, क्या करते हैं कि चलो भाई अब ऐसा है काम करते हैं, वो उसको ले जाते हैं। कहाँ ले जाते हैं? जहाँ वो जॉब करते हैं। तो इंपीरियल बैंक में एक बैंकर, बैंकर है बाबू नाथूराम। बाबू नाथूराम के यहाँ उस बच्चे को एज ए हाउस होल्ड वहाँ, एज ए मेड वहाँ उसको काम करने के लिए कह दिया जाता है। बच्चा लग जाता है काम करने के लिए। क्लियर फ्रेंड्स, कहानी बिल्कुल क्लियर हो रही होगी। तो चलिए आगे बढ़ाएंगे कहानी, पहले नोट कर लेते हैं। अब देखिए बच्चे को एक कंपेनियन मिल गया और कंपेनियन कौन मिल गया? Sheila. Sheila is Babu's daughter. अब बच्चा जो है मुन्नू वो क्या करता है भाई, बच्चा है तो जो बच्ची है शीला, शीला के साथ वो खेलता है और वो एक मंकी डांस करता है और, और बाकी और बच्चे हैं उनको वो हंसाने का काम करता है, खूब फन करता है, काम करता है और साथ में वो अपना फन करता है। एक दिन अच्छा, यहाँ भी जो दोनों कैरेक्टर हैं बाबू और बाबू की वाइफ, बाबू की वाइफ है बीबी उत्तम कौर। तो वाइफ जो है वो बाबू के यहाँ इस मुन्नू के प्रति वो मॉडरेट नहीं है। हालांकि जो यहाँ ये बैंकर है बाबू, तो बाबू तो क्या करता है, बच्चे के प्रति काइंड है, लेकिन एक दिन खेल खेल में जो है जब मुन्नू उस बच्ची के काट लेता है, भाई खेल है, बंदर का खेल कर रहे हैं, तो वो बच्ची के धोखे से काट लिया जाता है शीला के। अब जब, जब उसको काट लिया जाता है, बाइट हो जाती है, तो फिर क्या होता है, उसको मर्सीलेसली पीटा जाता है मुन्नू को।
अब मुन्नू को पीटा जाता है, छोटा लड़का है, पीटा जाएगा तो मुन्नू क्या डिसाइड कर लेता है, वहाँ से भागने का वो डिसाइड कर लेता है, चला जाता है, भाग जाता है, रेलवे स्टेशन पहुँच जाता है। रेलवे स्टेशन पहुँचता है तो एक ट्रेन में चढ़ जाता है और ट्रेन कहाँ जा रही है, मुंबई जा रही है। दो घंटे वो ट्रेवल करता रहा। तभी ट्रेन में एक कैरेक्टर आते हैं, सेठ प्रभु दयाल, नॉट प्रभु नहीं प्रभा दयाल। तो सेठ प्रभा दयाल से मुलाकात होती है और मुलाकात होती है और एक्चुअल में दो घंटे ट्रैवलिंग के बाद उनकी एक फैक्ट्री है दौलतपुर में सेठ प्रभा दयाल की। तो सेठ प्रभा दयाल देखते हैं बच्चे को तो वो बच्चे को अपने साथ ले जाते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं, कहानी ऐसे ही धीरे धीरे बढ़ती रहेगी। तो one day while playing monkey dance, Munnu bites Sheila. He was beaten mercilessly and then he decides to run away. बात क्लियर फ्रेंड्स? और वही डिसाइड कर लेता है और उसके बाद उसकी मुलाकात एक नए कैरेक्टर से होती है। किससे होती है? He meets Seth Prabha Dayal in in the train. सारी कहानी नहीं लिख रहा मैं फ्रेंड्स, केवल पॉइंट वाइज लिख रहा हूँ क्योंकि सारी कहानी लिखूंगा तो लेक्चर बहुत लेंदी हो जाएगा। हाँ, कहानी जरूर आपको सारी समझ आ रही होगी। He meets Seth Prabha Dayal who runs a pickle factory in Daulatpur. Clear friends? तो सेठ प्रभा दयाल से उसकी मुलाकात होती है जो एक पिकल फैक्ट्री चलाते हैं। कहाँ चलाते हैं? दौलतपुर में, जिनकी एक पिकल फैक्ट्री है, और वो उनके साथ चला जाता है। भाई बच्चा है, काम की ज़रूरत है, तो उन्होंने देखा बच्चे को ले गए, चलो भाई बच्चे को अपने साथ काम पे लगाएंगे। वहाँ पर जो सेठ प्रभा दयाल है, उनकी वाइफ है, वो बच्चे के प्रति बड़े कंपेंस बड़े कंपेशनेट है और बच्चा बड़े प्यार के साथ उनके साथ रहता है। लेकिन कहानी में एक टर्न आता है जो यहाँ सेठ प्रभा दयाल का पार्टनर है गणपत। गणपत क्या करता है, उनके साथ चीट कर देता है और उसका रिजल्ट क्या होता है कि जो सेठ प्रभा दयाल हैं, ही बिकम्स बैंकरप्ट, बिल्कुल दिवालिया हो जाते हैं, काम धंधा बिल्कुल ख़त्म।
क्लियर फ्रेंड्स, कहानी समझ में आई? Seth Prabha Dayal becomes bankrupt because of the cheating of his partner Ganpat. अब इसके बाद भाई दिवालिया हो गए तो फिर बच्चे को फिर वहाँ से कहीं और दूसरा काम करना पड़ा। अब जो मुन्नू है, मुन्नू को काम करना पड़ता है, फैक्ट्री बंद हो गई, काम खत्म हो गया वहाँ से भी सेठ प्रभा दयाल के यहाँ से। फिर मुन्नू क्या करते हैं, मुन्नू को एज अ कुली काम करना पड़ता है। Munnu decides to work as a coolie. बात क्लियर फ्रेंड्स? अब कुली की तरह वो काम करता है तो वही एक और एंट्री नए कैरेक्टर की होती है मिसेस मैन बियरिंग की। तो जो मिसेस मैन बियरिंग है उनकी कार से जो वो उनकी जो कार है वो मुन्नू को जो है हिट कर देती है। अब हिट कर देती है तो वो क्या करती हैं, इसको अपनी कार में लेती हैं और उसको बच्चे को ले जाती है वो शिमला। तो बच्चा अब मुन्नू कहाँ चला जाता है, शिमला चला जाता है। शिमला जाने के बाद वो उसको वो क्या करता है, जो रिक्शा पुलर बन जाता है। मेन वियरिंग की जो वहाँ पहुँचने के बाद उसको as a rickshaw puller Munnu को इवन काम करना पड़ता है। हेल्थ वीक होती जाती है और एट लास्ट क्या होता है, टीबी के कारण, ट्यूबरक्लोसिस के कारण इस बच्चे की डेथ हो जाती है। और ये सारी कहानी जो घटित होती है ये वन ईयर के लाइफ स्पैन में, वन ईयर का जो ड्यूरेशन है उसमें सारी कहानी आनंद ने सेट की है। यानी जो चौदह साल का बच्चा था कहानी में शुरू में, अब वो पंद्रह साल की उम्र में शिमला में मर जाता है। बात क्लियर हो गई कहानी फ्रेंड्स, कैसे कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, एक बार यहाँ भी डिस्कस कर लेते हैं। तो वो कहाँ चला गया था, बैंकर के यहाँ चला गया था, बाबू के यहाँ, जो इंपीरियल बैंक में बैंकर थे उनके यहाँ घर का काम करने के लिए मुन्नू चला जाता है। वहाँ जाने के बाद शीला से मुलाकात होती है, बच्चों के साथ खेलता है, खेलने खेल खेल में एक दिन काट लेता है बच्ची के, वहाँ से पीटा जाता है। पीटा जाने के बाद वहाँ से वो डिसाइड कर लेता है भागने के लिए। ट्रेन में बैठ जाता है। ट्रेन में जब बैठ जाता है, ट्रेन में मुलाकात होती है उसकी सेठ प्रभा दयाल से, जो एक पिकल फैक्ट्री चलाते हैं दौलतपुर में, उसको वो ले आते हैं।
ले आने के बाद एक चेंज आता है उनकी लाइफ में और वो बैंकरप्ट हो जाते हैं। मुन्नू वहाँ से चला जाता है और एज ए कुली उसको काम करना पड़ता है। फिर कहानी में एक टर्न आता है, एक कार होती है मिसेस मैन वियरिंग की। चलिए उसको लिख लेते हैं पहले फ्रेंड्स, यहाँ तक तो क्लियर हुआ, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो जो सेठ प्रभा दयाल है, ही बिकम्स बैंकरप्ट, मुन्नू को काम करना पड़ता है as a coolie. Munnu has to work as a coolie. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स। फिर he is hit by the car of Mrs Mainwaring. Mrs Mainwaring एक English लेडी है, मिसेस मैन वियरिंग। वो क्या करती है, she takes him in her car and goes to Shimla. देखिए फ्रेंड्स, कहानी यहाँ ब्रीफ कर दी गई है, बहुत सारी इंसिडेंट हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट इंसिडेंट मैंने आपको कहानी में सारी सुना दी, क्योंकि एक नॉवल है उसको आधे घंटे के या बीस मिनट के ड्यूरेशन में बांधना बड़ा टफ जॉब होता है। क्लियर फ्रेंड्स? लेकिन हम अपने मतलब का काम कर रहे हैं, पूरा नॉवल हम समअप कर लिया हमने और पूरी कहानी हमारे माइंड में अगर है तो फिर हम ईजिली जो भी एमसीक्यूज़ हमारे आते हैं एग्जाम में उनको हम दे सकते हैं। क्लियर हो गई बात friends? And goes to Shimla, Shimla चला जाता है। Munnu has to work as a rickshaw puller. Clear friends, as a rickshaw puller उसको काम करना पड़ता है। और इसके बाद he becomes weaker and dies of TB, tuberculosis से उसकी डेथ हो जाती है इन शिमला। तो कहानी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी फ्रेंड्स। तो चलिए नोट करते हैं और इसके बाद नेक्स्ट नॉवल है उसको हम डिस्कस करते हैं, Two Leaves and a Bud.
चलिए फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं नया novel Two Leaves and a Bud, यानी दो पत्तियां और एक कली। फ्रेंड्स, जो ये नॉवल आया ये आया 1937 में, यानी 35 में फर्स्ट नॉवल, 6 में सेकंड नॉवल एंड 1937 में थर्ड नॉवल। और देखिए इस नॉवल के माध्यम से पिछले दो नॉवल हमने ढंग से पढ़ लिए, डिटेल में पढ़ लिए फ्रेंड्स, समअप हम कर चुके हैं उनको। यहाँ क्या करते हैं, जो आनंद है वो एक पैथेटिक जो लाइफ है, कहाँ पर, जो असम का टी प्लांटेशन है वहाँ की जो पैथेटिक लाइफ है उसको वो यहाँ बताते हैं। और एक्चुअल में देखिए जो उस टी प्लांटेशन था उन दिनों ब्रिटिश इंडिया का ज़माना था। ब्रिटिश इंडिया में क्या होता था, जो टी प्लांटेशन थे उनके जो ऑनर्स होते थे वो वाइट होते थे, वाइट रूलर्स होते थे, और जो वर्कर्स होते थे वो हम इंडियंस होते थे। क्लियर फ्रेंड्स? तो वही जो टी प्लांटेशन में जो प्लाइट है उस प्लाइट को यहाँ बताया है, और जो इनजस्टिस है वो यहाँ हमें देखने को मिलेगा, किस तरह इनजस्टिस होता है, किस तरह आ, हमारे साथ बर्ताव वहाँ होता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो the novel presents the pathetic plight of the labourers, कहाँ पर, in Assam tea plantations. Clear friends? और बात कर लेते हैं किसके कारण है, due to the injustice of white rulers. इसी सेंटेंस में हमने और एक बात आगे बढ़ा दी। मीन्स इस नॉवल के माध्यम से आनंद जो असम टी प्लांटेशन है वहाँ पर जो वर्कर्स हैं उनकी प्लाइट को वो दिखाते हैं, उनकी जो दुखद स्थिति है, दयनीय अवस्था है उसको वो दिखाते हैं। और किन रूलर्स के अंदर, जो वाइट रूलर्स हैं उनके अंदर जो काम करते हैं, उनके नीचे जो काम करते हैं, यानी उन टी प्लांटेशन में। अब यहाँ बात टाइटल की अगर करें तो एक्चुअल में जो टी प्लांटेशन में वर्कर्स होते हैं वो क्या करते हैं कि रिफ्रेन गाते हैं, एक दो चार लाइनें गुनगुनाते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो वहाँ से ये टाइटल आनंद ने लिया है। और वो लाइनें क्या हैं कि I will make a good sheaf. और शीफ किसको कहते हैं फ्रेंड्स? जब कोई खेत में जब हम फसल काटते हैं तो फसल काटने के बाद उसके हम छोटे छोटे बंडल बना लेते हैं, जिनको हम अपनी भाषा में कहते हैं पूलियाँ बना लेते हैं। तो जो पूली होती है एक, उसको हम कहते हैं शीफ। तो I will make a good sheaf plucking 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 two leaves and a bud, two leaves and a bud, two leaves and a bud. तो वो जो रिफ्रेन वो गुनगुनाते हैं, I will make a good sheaf plucking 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 two leaves and a bud, two leaves and a bud, तो वहाँ से ये टाइटल आनंद ने लिया है। क्लियर फ्रेंड्स? तो the title is taken from the refrain sung by the workers. और कहाँ के वर्कर्स की बात चल रही है, मैं पूरा नहीं लिख रहा, workers. I will make a good sheaf, और शीफ समझ गए friends, plucking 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 plucking, two leaves and a bud, two leaves and a bud. Learn हो गया होगा आपको भी, Two Leaves and a Bud. तो इस रिफ्रेन से जो टाइटल है वो लिया गया है, Two Leaves and a Bud. बात क्लियर? चलिए नोट करते हैं, फिर कहानी को हम आगे बढ़ाते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब देखिए ये जो नॉवल रहा है इस पर एक फिल्म बनी है और देवानंद साहब की फिल्म थी राही। क्लियर? एक English फिल्म भी बनी थी, मुझे नाम याद नहीं आ रहा क्या थी, लेकिन English फिल्म भी बनी है। तो जो राही थी वो इसी नॉवल पे बनी हुई है, देवानंद साहब की है। क्लियर? अगर वो नॉवल डिटेल में पढ़ने का मन हो, राही देख लेना, पूरा नॉवल आपको समझ आ जाएगा। तो कहानी में यहाँ कैरेक्टर कौन है? कैरेक्टर है फ्रेंड्स गंगू, एक पंजाबी मिडिल एजेड फार्मर है जो होशियारपुर में रहता है। उसकी वाइफ है सजनी और उसकी बेटी है लीला। Clear friends? फिल्म राही और किसकी है? देव आनंद साहब की। Is based on the novel.
The story revolves round Gangu. बात के लिए फ्रेंड्स, गंगू के चारों ओर कहानी घूमती है। गंगू कौन है? A Punjabi middle aged farmer. और फ्रेंड्स स्पेलिंग पे ज़रा ध्यान आप दे लिया करो, क्योंकि मैं कहानी समझाते हुए, लिटरेचर पढ़ाते हुए मुझे स्पेलिंग का या कैपिटल स्मॉल का ध्यान नहीं रहता, मैं अपनी अलग दुनिया में होता हूँ। क्लियर फ्रेंड्स? तो ग्रामर को अगर कोई हो जाती है तो आप उसको अवॉइड करा करें, लेकिन हाँ अगर ग्रामर पढ़ा रहा हूँ तो फिर पूरा अटेंशन ग्रामर पे रहता है, फिर कहीं आपको डॉट की भी गलती नहीं मिलेगी। तो चलिए, तो क्या है, the story revolves round Gangu, a Punjabi middle aged farmer. Punjabi middle aged farmer है। ही वर्क्स इन, और कहाँ से है फ्रेंड्स? नॉट वर्क्स बल्कि कहाँ से है? फ्रॉम होशियारपुर, होशियारपुर से है। बात इतनी समझ में आई? तो गंगू की कहानी जो पंजाबी मिडिल एज्ड फार्मर है होशियारपुर का, और वाइफ कौन है? सजनी इज हिज वाइफ, और बेटी का नाम है friends Leela. Clear friends? And Leela, L E I L, Leela is his daughter. अब कहानी बढ़ती है। एक्चुअल में क्या था, उस पर कुछ कर्ज था और कर्ज के कारण जो उसकी लैंड थी वो खो देता है, और जब लैंड खो जाती है उसकी, भाई कर्ज था, ज़मीन ख़त्म हो गई, ख़त्म हो गई तो क्या करता है, अब मजबूरी हो गई कि काम क्या करना है, पेट पालना है अपना बच्चों का, तो आदमी क्या करेगा, मजदूरी करेगा। और उस मजदूरी करने के लिए वो चला जाता है जॉब करने के लिए, कहाँ? आसाम में। आसाम में जो टी प्लांटेशन है, चूँकि वहाँ भाई टी प्लांटेशन हो रहा है तो वर्कर्स की ज़रूरत होती है, सोचा भाई ज़मीन नहीं है तो अब काम कहाँ करूँगा, अपन आसाम चलते हैं विद फैमिली और वहाँ जाके मजदूरी करते हैं। बात क्लियर फ्रेंड्स? तो he loses his land due to debts and कि कर्ज के कारण ज़मीन खो जाती है, and travels to Assam. Assam में ट्रेवल करता है in order to take a plantation job.
Plantation job, plantation job करने के लिए। बात क्लियर फ्रेंड्स यहाँ तक? अब जब वहाँ वो पहुँच जाता है तो वो क्या देखता है, वो बिल्कुल होपलेस हो जाता है। क्या देखता है कि वहाँ जो काम करना होता है लेबरर्स को, वो एज ए स्लेव काम करते हैं, एक जैसे गुलाम काम करता है उसकी तरह उन्हें काम करना पड़ता है। तो he becomes hopeless when he sees, clear friends, कि जब वो देखता है कि that he has to work there as a slave labour, slave labour और स्लेव लेबरर। क्लियर फ्रेंड्स, दोनों नाउन की तरह यूज होते हैं, लेबर भी और लेबरर भी, मजदूर के लिए। तो अब कहानी की बात कर लेते हैं अपनी। जो राही है एक मूवी, वो इस नॉवल पर बेस्ड है। कहानी है गंगू की, एक पंजाबी मिडिल एजेड फार्मर है होशियारपुर का, बेट, बेटी है उसकी लीला और वाइफ है सजनी। तो सजनी और लीला को लेके चूँकि डेट्स के कारण लैंड उसकी चली जाती है, डिसाइड कर लेता है असम के टी प्लांटेशन में एज ए लेबर काम करने के लिए। ट्रेवल करके वहाँ पहुँच जाता है, पहुँच तो गया लेकिन जाके क्या देखता है कि जो वर्कर्स हैं उनको काम करना है as a slave labour. Clear friends, चलिए नोट करते हैं, फिर कहानी को आगे बढ़ाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, कहानी आगे बढ़ती है तो he with his family lives in squalor. He with his family lives in squalor. Slave worker की तरह काम करना है, परिवार को साथ ले आया और वो स्क्वेलर में कोई वर्कर की, वर्कर्स की जो दशा है वो कोई अच्छी नहीं होती। क्लियर फ्रेंड्स, और यहाँ फिर एक और कैरेक्टर की एंट्री होती है और कैरेक्टर है Charles Croft Cooke. Charles Croft Cooke, C double O K E, Cook कहिए या कॉक कहिए। ये जो कैरेक्टर है ये यहाँ ऑथर ने एक सिंबल डा-, सिंबल डाला है जो कैपिटलिस्ट एक्सप्लॉयटेशन है। एक जो पूंजीवादी जो लोग हैं, जो पूंजीवादी परंपरा का जो एक्सप्लॉयटेशन करते हैं, जो शोषण होता है पूंजीवादी लोग जिस तरह करते हैं, तो उसका एग्जाम्पल यहाँ कौन है, ये कोक है। तो चार्ल्स क्रॉफ्ट कुक, कुक कहिए इसको, can be called a symbol of capitalist exploitation. Clear हो गई बात फ्रेंड्स? अब एक कैरेक्टर और आता है यहाँ, जॉन डी ला हाव। वो जो पुअर कंडीशन है और जो लिविंग कंडीशन है वर्कर्स की, वो उनके बारे में चिंतित है। कौन सा कैरेक्टर है? जॉन डी ला हाव। जो जॉन डी ला हाव, हव कहिए हार्वे कहिए, क्या कहना है, is concerned about the poor condition, poor treatment and living condition of the workers. भाई जो वर्कर्स का वहाँ पुअर कंडीशन है उसको लेके वो कैरेक्टर, ये कैरेक्टर जो है चिंतित है। अब फ्रेंड्स एक और कैरेक्टर है यहाँ, कैरेक्टर है फ्रेंड्स, हाँ यही है चार्ल्स, अभी हम जिक्र कर चुके। तो चार्ल्स क्रॉफ्ट कॉक वो क्या है, ये जो कैरेक्टर है चार्ल्स क्रॉफ्ट जो है, ये क्या है, जो कैपिटलिस्ट हमारा एक्सप्लॉयटेशन है उसका जो एक प्रतीक है। ये एक्चुअल में क्या है, जो प्लांटेशन है वहाँ, उस प्लांटेशन का जो भी प्लांटेशन होता है उसका ये बॉस है। क्लियर फ्रेंड्स? तो ये जो कैरेक्टर है जॉन डीला हार्वे, ये क्या करता है, ये इस कैरेक्टर से कहता है कि भाई यहाँ जो ये कंडीशन है प्लांटेशन की, जो वर्कर्स की जो प्लांटेशन में काम करते हैं, उस कैरेक्टर को थोड़ा सा इम्प्रूव हो जाना चाहिए। क्लियर? लेकिन कंडीशन कुछ इम्प्रूव नहीं होती। इसी दौरान क्या होता है कि जो सजनी है, यानी गंगू की वाइफ, वो मर जाती है कॉलरे से, कॉलरा से। सजनी डाइज ऑफ कॉलरा, यानी हैजा से, जो हैजे की बीमारी है उस हैजा से मर जाती है सजनी। और जब सजनी मर जाती है तो मर गई है तो गंगू जाता है क्रॉफ्ट के पास और उससे पैसा उधार मांगता है, क्योंकि उसे मरी हुई वाइफ का फ्यूनरल करना है, भाई अंतिम संस्कार के लिए भी पैसा चाहिए, और मांगता है पैसा। लेकिन क्रॉफ्ट क्या कहता है कि ऐसा है गंगू, ये बात छोड़ और तू यहाँ से तुरंत निकल जा। क्यों निकल जा? क्योंकि तेरी वाइफ मरी है कॉलरा से, तो ऐसा ना हो यहाँ जो है इन्फेक्शन फैल जाए, इसलिए तुम यहाँ से तुरंत इस जगह को छोड़ दो। क्लियर फ्रेंड्स? तो गंगू goes to Croft and asks for the money for his wife funeral. Clear friends, बात यहाँ तक क्लियर हो गई है। दो कैरेक्टर्स की यहाँ एंट्री हुई है, एक तो कॉक है और दूसरा है हाफ। जो एक्सप्लॉयटेशन है कैपिटलिस्ट, उसका सिंबल है कॉक, और जो ये दूसरा कैरेक्टर है हाफ, ये कहता है इससे, चूंकि ये बॉस है प्लांटेशन का वहाँ, तो कहता है भाई जो हम वर्कर्स हैं जो काम कर रहे हैं मजदूर, इनकी कंडीशन भी थोड़ी एम्लियोरेट होनी चाहिए, थोड़ी उसमें सुधार होना चाहिए। इसी दौरान सजनी है, गंगू की वाइफ कॉलरे से मर जाती है, आ, मर जाती है। गंगू जाता है क्रॉफ्ट के पास पैसा लेने के लिए, भाई पैसा दे दो ताकि आ, इसका अंतिम संस्कार किया जाए। तो पैसा देने के बदले क्या करता है क्रॉफ्ट, उसको यहाँ से चले जाने का ऑर्डर दे देता है। क्लियर फ्रेंड्स, कहानी समझ में आ रही होगी। चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ाते हैं। अब फ्रेंड्स कहानी में क्या देखते हैं हम, भाई क्रीमेशन के लिए वाइफ की पैसा नहीं है। वो क्या करता है गंगू, एक बनिए के पास जाता है और वहाँ से वो उस बनिए से पैसा ले लेता है और अपनी वाइफ, वाइफ की जो बॉडी है उसका क्रीमेशन करता है। तो he borrows money from a baniya and cremates his wife. Cremates जानते होंगे फ्रेंड्स, अंतिम संस्कार करने को क्रीमेट्स कहा जाता है। अब यहाँ एक वाइट, एक अनदर कैरेक्टर आता है फ्रेंड्स, वाइट टी प्लांटर है रिगी हंट। और जो रिगी हंट है, अब देखिए कहानी में क्या रहा, गंगू है, वाइफ चूंकि मर गई है और जो उसकी बेटी है जवान बेटी, उसकी नज़र, रिगी हंट की नज़र उस, उसकी जवान बेटी पर है, यानी लीला पर है। वो क्या करता है, उसको सेड्यूस करने की कोशिश करता है, सेड्यूस करने की कोशिश करता है, पता गंगू को लगता है तो गंगू उसको रोकता है। अब रोकता है तो रिगी हंट क्या करता है, फायर कर देता है, फायर कर देता है, गंगू मर जाता है। अब गंगू मर जाता है, रिगी हंट पे चार्ज चलता है गंगू के मर्डर का, और जो ज्यूरी बैठती है, ज्यूरी में थे, अ, नौ लोग, उन नौ में से सात थे ब्रिटिश। तो अब समझ गए होंगे फैसला किधर आना है। जो कैरेक्टर है यहाँ रिगी हंट है, इसको क्या कर दिया जाता है, बाइज्जत बरी कर दिया जाता है, found not guilty. Clear friends, कहानी समझ में आ गई किस तरह इनजस्टिस यहाँ हुआ और किस तरह आनंद ने इसको दिखाया। अ, तो he borrows money from a baniya and cremates his wife. A white tea planter Riggy Hunt. क्या नाम बताया friends? Riggy Hunt. Hunt feels attracted towards Punjabi beauty Leela. He tries to seduce her. Gangu tries to stop and Riggy fires. Riggy fires and और क्या होता है? Gangu dies. Riggy is charged with Gangu's murder. Riggy is charged with Gangu murder. Clear friends? अब देखिए ये lecture रिकॉर्ड हो रहा है, बैकग्राउंड में आपको नॉइज़ दिख गया होगा, बच्चा सुबह ही उठ गया। अब चार बजे उठ के lecture डेली रिकॉर्ड करना पड़ता है चार बजे से। अब बड़ी टफ जॉब है फ्रेंड्स, सारी चीज़ें मैनेज करना, बट नेवर माइंड। तो क्या होता है, Riggy charge with Gangu's mother. चलिए बैकग्राउंड नॉइज़ हो कोई बात नहीं। अब जो वाइट ज्यूरी है, वाइट ज्यूरी क्या करती है, declares Riggy, but the white jury declares Riggy not guilty. कहानी क्लियर हो गई होगी, बड़े अच्छे से समझ आ गई होगी। कैसी लगी स्टोरी, इसके रिगार्डिंग कोई बात समझ में ना आई है वो तो कमेंट करने में बिल्कुल भी हेजिटेशन ना रखें। और फ्रेंड्स चलिए आज शाम को लाइव भी करते हैं, घड़ी में जब नौ बजे बिल्कुल ठीक टाइम से आना मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत सारी बातें मन में हैं। चूँकि एग्ज़ाम की डेट लगभग फाइनल सी ही है, गवर्नमेंट माइंड मेकअप कर चुकी है, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो टाइमली एग्ज़ाम हो जाएगा। बैठ के स्ट्रेटजी पे चर्चा करेंगे, बहुत सारी बातें सुनेंगे करेंगे, तो ठीक नौ बजे रात को लाइव करते हैं। चलिए friends, now thanks for watching this video.